नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। हिंदू धर्म में मोर पंख का बहुत महत्व है और मोर पंख न केवल भगवान श्री कृष्ण को प्रिय है बल्कि माँ सरस्वती, माँ लक्ष्मी, भगवान कार्तिकेय, गणेश जी महाराज, भगवान शिव और साथ ही श्री हनुमान जी को भी पसंद है। तो हिंदू शास्त्र में मोर पंख रखना बहुत शुभ माना जाता है। मोर पंख कुछ लोग घरों में सजाने के लिए इस्तेमाल करते हैं तो कोई अपनी किताबों में रखता है, लेकिन क्या आपको पता है मोर पंख आपके घर के वास्तु दोष को भी ठीक करता है और ग्रहों की पीड़ाओं से मुक्ति भी दिलाता है। भगवान श्री कृष्ण के माथे पर सजाया जाने वाला मोर पंख जितना खूबसूरत दिखता है उससे कहीं ज़्यादा प्रभावशाली है, क्योंकि इनके बिना तो भगवान श्री कृष्ण जी का श्रृंगार ही अधूरा है, उनका पूजन ही अधूरा है। घर में मोर पंख रखने से बुरी शक्तियों का नाश होता है। तो मोर पंख से जुड़े कुछ अचूक टोटके और चार जगह घर में मोर पंख जरूर रखना चाहिए। अगर आप चार जगहों में से कोई एक जगह भी रख लेते हैं तो आपका घर का वास्तु भी समाप्त होता है और ग्रहों के जो बुरे चाल हैं उनसे भी आप बचे रह सकते हैं। तो ग्रहों के अशुभ प्रभाव होने पर आप एक मोर पंख ले लें और 21 बार जो ग्रह पीड़ाएं दे रहे हैं, अब जैसे कि शनिदेव पीड़ा दे रहे हैं, तो एक मोर पंख हाथ में लें और बोले ओम संग शनिचराय नमः, ओम संग शनिचराय नमः, 21 बार बोले। और इसे जो मोर पंख है इस मोर पंख को हल्का सा पानी में डुबोकर पूरे घर में छिड़क छिड़क दें और इसके बाद इस मोर पंख को ऐसे जगह छुपा कर रख दें जहां किसी के आते जाते नजर ना पड़े। देखिएगा आपका शनि शांत हो जाएगा, बिगड़ा हुआ शनि एकदम से आपके अनुकूल फल देने लगेगा। अब कभी-कभी क्या होता है, घर में आकस्मिक तरक्की रुक जाती है, आकस्मिक रूप से बाधाएं आ जाती है। जो भी आपके घर में आप कमाते हैं वो बस खर्च होते चले जाते हैं। तो ऐसे में एक छोटा सा काम करें, अपने घर के मुख्य दरवाजे के अंदर, याद रखिए घर के मुख्य दरवाजे के अंदर ठीक ऊपर बीचों बीच, दरवाजे के ऊपर लेकिन घर के अंदर से गणेश जी की तस्वीर लगाएं। अब ये गणेश जी की तस्वीर छोटा बड़ा आपके ऊपर है, लेकिन तस्वीर की पीठ हमेशा घर से बाहर होनी चाहिए, क्योंकि गणेश जी की पीठ में दरिद्रता का निवास है। और इसके बाद गणेश जी के माथे पर तीन मोर पंख लगा दें, पूरे घर का वास्तु दोष भी समाप्त होगा और तरक्की करने के नए रास्ते भी खुल जाएंगे। कभी-कभी क्या होता है, कुंडली का राहु ही बिगड़ जाता है, जीवन में बहुत परेशानियां देता है। अक्सर लोग कहते हैं कि मोर आ, हमारे जीवन में जो बहुत ज़्यादा राहु तकलीफ दे रहे हैं, आकस्मिक रूप से दुर्घटनाएं, समस्याएं, धन हानि होते जा रहे हैं, तो यकीनन ये राहु का ही काम है। अगर आपका कुंडली में राहु का दोष हो तो मोर पंख हमेशा अपने पर्स में, अपने पॉकेट में, बटुए में रखें। महिला है, पुरुष है, हर कोई, राहु दोष समाप्त हो जाए, कार्यों की बाधाएं समाप्त हो जाएगी।
अब बच्चे हैं, बार बार नज़र लग जाते हैं। आप सोचते हैं पता नहीं क्यों बच्चा पढ़ता नहीं है, खाता पीता नहीं है ढंग से, तो इस आप क्या करेंगे, अगर आपको लगे कि आपके घर परिवार को अक्सर नज़र लग जाता है, तब आप अपने घर के मुख्य दरवाजे के पास ऐसी जगह मोर पंख लगा दें कि जैसे ही लोग आपके घर में आते हैं सबसे पहले नज़र मोर पंख पर ही पड़े। नज़र दोष उनका वहीं ख़त्म हो जाएगा और आपके घर में आकर आप लोगों का बुरा वो नहीं कर पाएंगे, या फिर उनकी दृष्टि में जो बुरी चीज़ें हैं वो मोर पंख सोख ले जाएगा। बच्चे का पढ़ाई में भी मन नहीं लगता है, तो अगर ऐसा है कि बच्चे का पढ़ावा पढ़ाई में मन नहीं लगता, पढ़ा हुआ उसे याद नहीं रहता, तो उनके बुक्स में, कॉपी में आप मोर पंख रख दें। देखिएगा धीरे धीरे उनकी स्मरण शक्ति बढ़ेगी, एकाग्र होने की शक्ति बढ़ेगी और फिर पढ़ाई में उनका मन लगे लगने लगेगा। तो कभी ऐसा भी होता है कि दुश्मन बहुत परेशान करते हैं। कई बार तो घर के लोग ही दुश्मनी करते हैं, साथ में रहेंगे, प्रेम से बात करेंगे, लेकिन आपके लिए कभी अच्छा सोचेंगे भी नहीं। अब ऐसे दुश्मनों से मुक्ति पाने के लिए एक छोटा सा प्रयोग, ये मोर पंख का प्रयोग आपके दुश्मन की बुद्धि बदल देगा। हनुमान जी के मंदिर में जाएं किसी भी दिन, हनुमान जी के मस्तक का सिंदूर थोड़ा सा उंगली में ले लें और अगर मंगलवार शनिवार हो तो ज़्यादा अच्छा, लेकर उस मोर पंख पर दुश्मन का नाम लिख दें और अपने घर के पूजा स्थान पर रख दें या मंदिर में ही रख दें। अगले दिन सुबह अर्ली मॉर्निंग, सुबह सुबह उठिए और उसे लेकर बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। पीछे मुड़कर मत देखिएगा, शत्रु शांत हो जाएगा। कई बार बहुत कोशिश के बाद भी आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं होती, काम में बार बार अड़चने आती है, तब ऐसे में अगर जीवन में प्रेम खो गया हो, वैवाहिक जीवन में समस्या, आपके जो लव है उनके साथ आपकी नहीं बन पा रही, तब आप भगवान श्री कृष्ण राधा जी के मंदिर में जाकर एक मोर पंख उनके माथे पर सजाकर छोड़ दें। चालीस दिनों तक वहीं पर रहने दें और चालीसवें दिन आप वो मोर पंख लाकर अपने बेडरूम में रख लें। प्रेम बढ़ेगा, खुशियाँ बढ़ेगी। जो पति पत्नी में अनबन है वो अपने घर के बेडरूम में पूरब या दक्षिण पूरब दिशा में मोर पंख रखिए या फिर दीवार में मोर पंख आप लगा दें या फिर मोर पंख का पंखा लाकर आप अपने घर में सजा दें। ये उपाय करने से आपके रिश्तों की मुश्किलें दूर होती हैं। अगर आपके छोटे बच्चे हैं, बार बार नज़र लगते हैं, तो उनके तकिए के कवर में मोर पंख डाल दें, उनके तकिए के नीचे मोर पंख डाल दें, उनके बेड के नीचे मोर पंख डाल दें, आपके बच्चों को नज़र नहीं लगेगी। चूँकि मोर का संबंध सुंदरता और खुशहाली से है, इसीलिए घर के लिविंग एरिया में, यानी जहां आप हमेशा बैठ बैठते हैं, यहाँ पर नृत्य करता हुआ एक मोर की पेंटिंग लगाएं, तस्वीर लगाएं। चूँकि मोर पंख लक्ष्मी, सौभाग्य, खुशहाली, धन धान्य और संपन्नता के लिए पूजनीय है और मोर के पंखों का प्रयोग माँ लक्ष्मी की इन्हीं विशेषताओं को हासिल करने के लिए किया जाता है। तो मोर पंख को अगर आप बांसुरी के साथ घर में रखें भगवान श्री कृष्ण के पास, तो तस्वीर ये जो आप रख देते हैं उनकी तस्वीर के पास, तो रिश्तों में प्रेम बढ़ता है, सुख बढ़ता है, सौभाग्य बढ़ता है, खुशहाली आती है। मोर पंख जितना खूबसूरत दिखता है ना, उतने ही काम का है। अगर ग्रहों का अशुभ प्रभाव ज़्यादा परेशान करे तब आप प्रयोग मोर पंख का जरूर कीजिएगा। वैसे तो हर धर्म में मोर पंख का इस्तेमाल करने का विधान है और मोर पंख का टोटका दुश्मनों को जो वो आपके ऊपर परेशानी डाले हुए हैं या आपके जीवन में परेशानियां क्रिएट करते हैं तो वो खुद ही अपने जाल में फंस जाएंगे। अगर हमेशा ही बिजनेस में नुकसान हो, बेवजह का पैसा खर्चा हो, परेशानी बढ़ जाए, तो आप अपने घर और दुकान में पूरब दिशा में मोर पंख एक लगा कर रख दें। आप चाहें तो फ्रेम करा कर भी रख सकते हैं। नकारात्मकता खत्म होगी, लक्ष्मी आती है, क्योंकि मोर पंख जहाँ रहता है वहाँ सिर्फ सकारात्मक ऊर्जाएं आती हैं। और अगर लाख कोशिश करने के बाद भी बार बार काम अटकते हों, मनोवांछित फल नहीं प्राप्त हो रहे हों, तो मोर पंख का प्रयोग जरूर कीजिए और अपने घर में ला के रखिए। तो पहला मोर पंख आपको ला के रखना है अपने गणेश जी के तस्वीर के ठीक ऊपर। कहाँ रखना है? घर के मुख्य दरवाजे के अंदर की तरफ से गणेश जी लगाने हैं और उन्हीं के माथे पर मोर पंख सजाना है। दूसरा, आपको ऐसे जगह लगाना है कि आते जाते लोगों का नज़र पहले मोर पंख पर पड़े, बाकी अन्य चीज़ों पर। तीसरा, आपको मोर पंख अपने भगवान, जो आपने पूजा स्थान पे भगवान की तस्वीर रखी है वहाँ पर बांसुरी और मोर पंख भगवान श्री कृष्ण को भेंट करके वहीं पर रखें। और चौथा, आप अपने बेडरूम में रखें। तकिए के नीचे रखने से बच्चों के लिए बढ़िया होता है। अगर आप चाहते हैं कि आप जल्द से जल्द करोड़पति बन जाए, कहने का तात्पर्य धन इतना रहे कि करोड़पति का मतलब ये नहीं होता है करोड़पति, करोड़पति का मतलब होता है कि इतना पैसा हो कि आप सुकून से जीवन जी सकें, ऐसा न लगे कि आपके पास कुछ नहीं है, बहुत परेशान है, कम से कम अच्छे से लाइफ जी सकें। तो ज्योतिष में कहा जाता है कि जहाँ पर आप पूरे परिवार के लोग एक साथ इकट्ठा होकर बैठते हैं वहाँ पर मोर पंख रख दें। आप चाहें तो अपने टेलीविज़न के पीछे से सजा सकते हैं, हमेशा ही नज़र पड़ेगा। धीरे धीरे देखिएगा धन आते रहता है, क्योंकि मोर पंख का नियमित दर्शन करने से प्रेम बढ़ता है, सकारात्मक ऊर्जा बढ़ता है, घर का हर सदस्य करोड़ों कमाने लगता है, कामयाब हो जाता है। तो छोटे छोटे प्रयोग तो हैं, लेकिन पूजा स्थान पर अगर आप के घर में, जैसे कि देखिए बहुत सारे देवी देवताओं को मोर पंख सजाया जाता है, जैसे शिव जी के माथे पर, गणेश जी के माथे पर आप अपनी पूजा तो अपने पर्स में, बच्चों के किताबों में, बच्चों के पर्स में, उनके पॉकेट में, यहाँ तक कि आप चाहें तो बच्चों के जो बैग हैं वहाँ भी रख सकते हैं। तो मोर पंख सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाता है और नकारात्मक चीज़ों को दूर भगाता है। इसीलिए तो डाइनिंग एरिया में मोर पंख लगाने की सलाह दी जाती है। आप फ्रेम में जड़वा कर भी रख सकते हैं। आपके घर में लक्ष्मी स्थिर हो जाती है। जहाँ मोर पंख होता है वहाँ सिर्फ सुकून होता है, पॉजिटिव एनर्जी होती है, निगेटिविटी का भंडार हो ही नहीं सकता। और जिस घर में टेंशन ज़्यादा हो उस घर में मोर पंख जरूर रखना चाहिए। तो फिलहाल विदा लेंगे। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।